नमस्ते दोस्तों, आज की कहानी का नाम है डरपोग पत्थर, बहुत पहले की बात है, एक सिल्खकार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर ढोलने गया, वहाँ उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया, जिसको देख कर वह बहुत खुस हुआ, और कहा यह मूर्त मूर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है, जब वह आ रहा थो तो उसको एक और पत्थर मिला, उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया, घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने ऑजार से उस पर कारिगरी शुरू कर दी, ऑजार की चोट जब पत्थर पर हुई तो वह पत्थर बोलने लगा कि मुझे को छोड़ दो, इससे मुझे बहुत दर्द हो रहा है, अगर तुम मुझे पर चोट करोगे तो मैं बिखर का अलग हो जाओंगा, तुम किसी और पत्थर पर मुर्ती बना लो, पत्थर की बात सुनकर सिल्पिकार को दया आ गई, उसने पत् पत्थर बहुत अच्छी भगवान की मुर्ती बना दी, गाओं की लोग मुर्ती बनाने के बाद उसको लेने आये, उसने सोचा हमें नारियल फोड़ने के लिए एक और पत्थर की जरूरत होगी, उन्होंने वहां रखे पत्थर को भी अपने साथ ले लिया, मुर्ती को ले और उस पत्थर पर नारियल फोड़ता था, जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोड़ते तो बहुत परेशान होता, उसको दर्द होता और वस चिलाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था, उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा तुम तो बड़े म लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं तुमको दूद से असनान कराते हैं और लड्डूमों का परसाथ चड़ाते हैं लेकिन मेरी तो किसमत ही खराब है मुझपर लोग नारियल फोड़ कर जाते हैं इस पर मूर्ती मैंने पत्थन ने कहा जब सिल्पकार तुम पर कारीगरी क कर रहा था यदि तुम उस पर शमय उसको नहीं रोकते तो आज मेरी जगह तुम होते लेकिन तुमने आसान रास्ता चुन लिया अब तुम इदुख उठा रहे हूं उस पत्थर को मूर्ती बने पत्थर की बात समझ में आ गई उसने कहा अब मैं भी कोई सिकायत नहीं करू नारियल तूटने से उस पर भी नारियल का पाने गिता और लोग मूर्ती को प्रशाद का भोग लगा को इस पर पधार लगने लगे हमें इस कहाने शशीक मिलती है कि कठिन परिस्तिती से घबराना नहीं चाहिए आज की वीडियो दोस्तों आप लोगों कैसी लगी हमें कमे किसी एर की